रीट लेवल वन में जिन जिन कंडिडेटों का सेलेक्शन हो चुका है मेरिट लिस्ट में उनके लिए देर सारी बदाईयां अब इसके बाद उनको क्या प्रोसेज करनी है वो इस वीडियों पूरी बताई जाएगी वीडियों को लाश्ट तक देखना आपको कौन-कौन से ड किस तरह से आपको तयार करना है वह इस वीडियों आपको सब कुछ बताया जाएगा तो सबसे पहले आपको जरुत होगी मूल आवेदन पत्र जो आपने फोरम भरा है उसावेदन पत्र की आपके पास में एक प्रति होगी वह आपके पास में होनी चाहिए पर दूसरी आध चाहठी साफ फोटोप आपके पास में होनी चाहिए को गिसे तरही एक्टेनन कि मार्क सीटे बच्छा स्विसे खाय तो उनकी मार्क स्वेख्छी traveling फोटो नहीं हैं कि उनके पास में डिक्री उगी तो वो डिक्री लेकर के जानी होगी और साथ में डिक्री हैं तुम फिर इसी तरह से कख्षा पारवी की मार्क सीट भी चाहिए और जिनके पास में डिगरी है तो डिगरी भी चाहिए जिनके पास में इसना तक की मार्क सीट है वो इसना तक की मार्क सीट और डिगरी दोनों तैयार कर ले अगर आपने मार्क सीट डिगरी प्राप्त नहीं किये अपने कॉलेज से तो मां सब्सक्राइब ले ले कॉल से तो मारे ले लिए वुदिके पास में इसनातों को तर तह réalité loot अजिए प्रपड़ी ये ले रिव성 कर रहे हो और साथ में दुझरी भी रट करें ले इनिवर्शिटी से अग्रिज में आ गई होंगी अगरी सबी के की मार्कक सीट आ अ sait 7 में दिप्रिकनीा मरे और जिने के पास में डिप्लोमा है बो डिप्लोमा है की त्यार कर ले जास में इस ठीसी की की प्रविश्थिति एंजिनी के पास में भी एड है या वी एस्टी सी यह उसकी प्रविश्थिति होनी चाहिए कि फिर अगला है विशेश सिक्षक विशेश सिक्षकों के लिए भारतिय पुर्ण निर्वास और कि फिर अगला डोकोमेंट है मूल निवास प्रमाण पत्र अगला है आय प्रमाण पत्र यह जो लोग आय नहीं देते उनको आय प्रमाण पत्र बनवाना है जो उत्करष्ट ख्लाडी जिन्होंने वहरा है उत्करष्ट ख्लाड़ी का उनके पास में सर्टिपिकेट होगा है अगला है जाते परमाण पत्र यह एस्टी एस्टी ओवी ओवी सी और इडवलू एस्टीन के पास यह कैटेग्रिया है उनके पास में जाते परमाण पत्र ह और डिजी टर जाती प्रमानपत्र होना चाहिए मित्र देखन वना गया गया है टोकन में होते हैं तोक होतelectों और प्रमानपत्र होना चाहिए और जिस अंतिम शिक्षन संस्थान से रेगुलर रूप और शेकिशन कि यह उस hun कि चरित्र पर पत्र लेना होगा कactively फिर दौह बएस्टी सी वाले हैं उनको इसकॉट प्रवाण तो कि हुगा उनके पास वो तईयार कर लें कि जन्ने विद्मा को उप्सन भरा है उनके पास सर्टिपेंट होना चाहिए कि उसमें उसके पति की मृतित्यू की जनल मृतियू की डेट होनी चाहिए और आन लाईन वाला होना चाहिए ऑई लाइन वाले ही वैलेंड होते हैं इसफिंब करले मित्र वाले इस जिन्होंने ब्रिकलांग की Allen का उपप्शन उन के पास में बेकलांग सर्टिफिकेट होना चाहिए और जिर्योत तलाक सुदा है डिवोस वाले उनके पास में डिवोस सर्टिफिकेट होना चाहिए फिर भूत्पूर्व सेनिक प्रमानपत्र होना चाहिए और विवाः प्रमानपत्र जरूर होना चाहिए विवाः प्रमानपत्र जिनके पास में विवाः प्रमानपत्र है और जिनके पास में नहीं है वो भी क्या डिजीटल प्रमानपत्र ही वनवाए जो offline प्रमानपत्र थे उनको मानने नहीं किया जाएगा इसलिए आप digital document बनवाले तयार कर ले क्योंकि बाद में आपको दिक्कत आ सकती है तो यह थे document जिनकी आपको आवश्यक्ता होगी तो यह जितने भी आपको document की जरुत है वह इनमें से वह document तयार कर वाले क्योंकि बैरिफिकेशन में इन documents की आवश्यक्ता होती है वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर देना और नोटिफिकेशन को ओल पर क्लिक कर देना धन्यवाद